The ultimate Indian में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो आज का वीडियो बहुत ही शानदार होने वाला है क्योंकि आज हम बताएंगे आपको कि west bengal में कौन से डिस्ट्रिक्ट में कौन से कौन से लैंग्वेजेस कितने परसेंटेज में बोले जाते हैं। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होगा क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा रिसर्च किया है, रिसर्च करके आप तक लेके आए हैं। ऐसी वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगी। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। सबसे पहला डिस्ट्रिक्ट अलीपुरद्वार। तो अलीपुरद्वार में बंगाली बोलने वाले लोग 50% है। सादरी एक लैंग्वेज है, सादरी बोलने वाले लोग 16.80 है, नेपाली बोलने वाले लोग 9.70 है, हिंदी बोलने वाले लोग 3.67, राजबोंगशी भाषा बोलने वाले 3% लोग हैं, कुरुख बोलने वाले 3.13%, बोरो बोलने वाले 2.38, भोजपुरी 1%, साउथाली 1.32% और अदर्स। इसके अलावा और भी ट्राइबल्स लैंग्वेज और भी लैंग्वेज है वो बोलने वाले 8.16% लोग हैं। अगर दोस्तों हम बांकुरा की बात करें तो बांकुरा में bengali language बोलने वाले लोग 90.68% है, साउथाली बोलने वाले लोग 7.96% है और अदर्स 1.87% है। इसके बाद आ जाते हैं पश्चिम बर्धमान में। पश्चिम बर्धमान में बंगाली बोलने वाले लोग 58.18% है, यानी 50% से ऊपर ही है, 58.18%। हिंदी बोलने वाले 26% लोग हैं, उर्दू बोलने वाले 7.64% है, साउथाली बोलने वाले 4.47% है और अदर्स में 2.93% आते हैं। वहीं पे पूर्व बर्धमान में 92.86% लोग बंगाली बोलते हैं, 5.03% लोग साउथाली बोलते हैं और 1.66% लोग हिंदी बोलते हैं। बीरभूम जो डिस्ट्रिक्ट है west bengal का, उसमें 92.38% लोग बंगाली बोलते हैं, 6.01% लोग साउथाली बोलते हैं और 1.61% लोग अदर लैंग्वेज बोलते हैं। अब बात करते हैं कूच बिहार डिस्ट्रिक्ट की। कूच बिहार में 94.79% लोग बंगाली बोलते हैं, राजबोंशी बोलते हैं 1.31% लोग, हिंदी बोलते हैं 1.17% लोग और बाकी 3% के करीब अदर लैंग्वेज बोलते हैं। वही दोस्तों अगर दार्जिलिंग चले जाए तो दार्जिलिंग में सबसे ज़्यादा नेपाली बोली जाती है, करीब करीब 40% लोग नेपाली बोलते हैं, छब्बीस पॉइंट पाँच एक परसेंट लोग बंगाली बोलते हैं, 11% लोग हिंदी बोलते हैं और करीब करीब 6% लोग राजबोंशी बोलते हैं। इसके अलावा सादरी, कुरुक, भोजपुरी, साउथाली ये भाषाएं भी बोली जाती है, दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में। अगर दोस्तों हम दक्षिण दिनाजपुर में चले जाए तो 84.41% लोग बंगाली बोलते हैं, 10% लोग साउथाली बोलते हैं और कुरुक, सादरी और हिंदी भी एक-एक परसेंट लोग के करीब बोलते हैं। वही दोस्तों हुगली डिस्ट्रिक्ट में 87.49% लोग बंगाली में बात करते हैं, 7.59% लोग हिंदी में बात करते हैं और 2.5% लोग करीब साउथाली में बात करते हैं, 1.7% लोग उर्दू भी बोलते हैं यहाँ पे।
अगर हम हावड़ा की बात करें तो करीब करीब पिचासी परसेंट लोग, 85% लोग बंगाली में बात करते हैं, 10% लोग हिंदी में बात करते हैं और 2.86% लोग यहाँ पे उर्दू में बात करते हैं। जलपाईगुड़ी जो कि दार्जिलिंग के पास है, वहाँ पे 65.56% लोग बंगाली में बात करते हैं, 12.94% लोग सादरी एक भाषा है उसमें बात करते हैं, 4.90% लोग नेपाली में बात करते हैं और करीब करीब 4.5% लोग हिंदी में बात करते हैं। बाकी राजवंशी और कुरुक भी यहाँ पे 1 से 2% के आसपास है। दोस्तों अगर हम झारग्राम को देखें तो झारग्राम में 78.23% लोग बंगाली में बात करते हैं, 18.68% लोग साउथाली में बात करते हैं। यहाँ पे मुंदरी बोल के भी एक भाषा है, मुंदरी और कुरमाली, यहाँ पे डेढ़ डेढ़ परसेंट लोग मुंदरी और कुरमाली में बात करते हैं। वही दोस्तों कोलकाता डिस्ट्रिक्ट पहुंचे तो यहाँ पे 61.45 लोग बंगाली में बात करते हैं, 22% लोग हिंदी में बात करते हैं और 13% लोग उर्दू में बात करते हैं। कालिम्पोंग एक और डिस्ट्रिक्ट है west bengal का, पर यहाँ पे ज़्यादातर लोग नेपाली है। 88% के करीब लोग नेपाली में बात करते हैं, 3.18% लोग हिंदी में बात करते हैं, 2.5% लोग लेप्चा भाषा में बात करते हैं और 1% लोग भोजपुरी में बात करते हैं। अब चलते हैं दोस्तों मालदा डिस्ट्रिक्ट में। मालदा में 91% लोग बंगाली में बात करते हैं, 4.18% साउथाली है और दोस्तों 2.26% खौरता एक भाषा है उसमें बात करते हैं, 1% हिंदी भाषी है। पश्चिम मेदिनीपुर की बात करें तो 87% लोग बंगाली है, साउथाली लोग 6.29% है और हिंदी में बात करने वाले लोग 2.5% है। अगर दोस्तों हम पूर्व मेदिनीपुर, मुर्शिदाबाद और नोदिया तीनों डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो तीनों डिस्ट्रिक्ट में 99% लोग ही बंगाली बोलते हैं। अब चले जाते हैं नॉर्थ 24 परगनास। यहाँ पे 89% लोग बंगाली बोलते हैं, 7.5% लोग हिंदी बोलते हैं और 2.28% लोग उर्दू में बात करते हैं। अगर हम साउथ 24 परगनास की बात करें तो यहाँ पे भी 98% लोग बंगाली में बात करते हैं और 1.5% लोग हिंदी में बात करते हैं। पुरुलिया की अगर बात करें तो पुरुलिया में 82.56% लोग बंगाली में बात करते हैं, साउथाली बोलते हैं 11% लोग, कुरमाली बोलते हैं 5% लोग और हिंदी बोलते हैं करीब करीब 2% लोग। west bengal के आखिरी डिस्ट्रिक्ट यानी उत्तर दिनाजपुर में पहुंचते हैं। यहाँ पे 68% लोग बंगाली बोलते हैं, सूरजपुरी बोलते हैं 13.22% लोग, उर्दू बोलते हैं 9.48% लोग, 3.77% लोग बोलते हैं साउथाली और करीब करीब 3.5% लोग बोलते हैं हिंदी, 1% लोग राजवंशी भी बोलते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों इस वीडियो से आपको पता लग गया होगा west bengal के कौन से डिस्ट्रिक्ट में कौन-कौन सी भाषाएं कितने परसेंटेज में बोली जाती है। और ऐसे पूरे इंडिया को डेटा के अनुसार जानने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। और अभी हम एक और सीरीज लॉन्च करने वाले हैं डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ इंडिया, जहां हम हर एक डिस्ट्रिक्ट के बारे में आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। जय हिंद।